हेलो जी, नमस्कार, सलाम, सत श्री अकाल। Wish you all a very warm welcome to this wonderful session. मैं आपका अपना Dr Sachin Kapur एक बार फिर से आपके सामने हूं जी, MBBS Physiology का एक और बेहतरीन लेक्चर लेकर के। I hope you all must be excited. एक काम जरूर कीजिएगा, सेशन पसंद आए तो आपकी तरफ से लाइक जरूर बनते हैं। किसी भी सेशन तो आप किसी भी सेशन को आप तक पहुंचाने के लिए बहुत सारी मेहनत लगती है, बहुत सारा एफर्ट जाता है एंड आप अपनी तरफ से हमारे लिए क्या कर सकते हैं कि इन वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, लाइक ज़रूर कीजिए एंड अपना Comment ज़रूर कीजिएगा कि और कौन-कौन से टॉपिक्स आप प्रायोरिटी पे पढ़ना चाहेंगे। इसके अलावा प्लेलिस्ट ज़रूर एक्सप्लोर कर लीजिएगा MBBS के वीडियोस की, एनाटॉमी, बायोकेमिस्ट्री सब पे आपको लेक्चर्स मिल जाएंगे, सिलेबस से रिलेटेड, बुक्स से related, everything you will get here. चलिए एक बार स्क्रीन पे नजर डालना चाहूंगा, लाइव इस समय कौन-कौन से बच्चे मेरे साथ जुड़ चुके हैं। आयुष जी कैसे हैं आप? एकता, हिमांशु, कुणाल, वंडरफुल, प्रवीण, ग्रेट, तंजीम, नमस्कार जी, नमस्कार। एस थ्री व्लॉग के नाम से एक आईडी है। आ, मैं आपसे गुजारिश करूंगा अपने रियल नेम के साथ अपनी आईडीज़ बनाया कीजिए, ताकि इस तरह के आ, मुकाम पे जब आप हों, I mean आमने सामने जब आप हैं हम लोग एक दूसरे के, तो कर एटलीस्ट मैं आपका नाम तो ले सकूं। हेलो जी मिस्टर यादव, कैसे हैं? वंडरफुल जी, गॉड ब्लेस you all बेटा। चलो बिना किसी विलंब के, बिना किसी देरी के इस सेशन का आगाज करते हैं। मैं आपका अपना Dr Sachin Kapur with more than 23 years of teaching experience and सौभाग्य मिला है इस जीवन में कि मिलियंस ऑफ स्टूडेंट्स जो है वो मुझसे पढ़ चुके हैं और अपनी मेहनत के कारण, अपने चाहने वालों की दुआओं के कारण थोड़ी बहुत मेरी गाइडेंस भी रही होगी उनकी उस सफलता में कि आज वो सब एक ऊंचे मुकाम पे हैं। आप लोग मुझे अलग-अलग सोशल मीडिया पे फॉलो कर सकते हैं, Instagram पे मेरे साथ जुड़ सकते हैं। सिंपल सी आईडी है Instagram पे Sachin dot Kapur, K A P U R, ध्यान रखिएगा। मेरा व्हाट्सएप नंबर भी स्क्रीन पे दिया हुआ है, आप व्हाट्सएप के जरिए MBBS के जो ग्रुप्स हैं व्हाट्सएप, उन पे आप जुड़ सकते हैं, जहां पे रेगुलरली मैं स्टडी मटेरियल, ई बुक्स से सारी चीजें शेयर करता रहता हूं। टेलीग्राम पे भी आप मुझे फॉलो कर सकते हैं, राइट जी। चलिए एक वार्म अप हो चुका है तो फिर आगे बढ़ते हैं। सुनो मेरी बात इत्मीनान से, बातें कम और काम ज्यादा। सबसे पहले आपके लिए ये जानना जरूरी है कि MBBS First Year Physiology में मसल को लेकर के आपका सिलेबस क्या है, क्या-क्या चीजें आपने पढ़नी है। जल्दी से मैं केवल MUSCLE PHYSIOLOGY का सिलेबस आपको बताने जा रहा हूं। सबसे पहले describe the structure of neuromuscular junction and transmission of impulse. Neuromuscular junction का स्ट्रक्चर आपको जानना है एंड इंपल्स ट्रांसमिशन। तो आज हम डिस्कस करेंगे आज के सेशन में neuromuscular junction. Second, discuss the action of neuromuscular blocking agents. आपके सिलेबस में न्यूरोमस्कुलर ब्लॉकिंग एजेंट्स आपको पढ़ने हैं, ठीक है जी। Describe the pathophysiology of myasthenia gravis.
मायस्थीनिया ग्रेविस के बारे में जानेंगे, which is an auto immune disorder, जिसमें शरीर ऐसी एंटीबॉडीज बनाने लग जाता है कि वो NEUROMUSCULAR JUNCTION पे अटैक करती हैं। Then we will be discussing the different types of MUSCLE FIBRES and their structure. Syllabus में अगली चीज है describe action potential and its properties in different muscle types. Skeletal muscle में कैसे एक्शन पोटेंशियल ट्रेवल करता है, स्मूथ मसल में कैसे ट्रेवल करता है। Next will be describe the molecular basis of MUSCLE CONTRACTION in skeletal muscle and smooth muscle. हम स्केलेटल मसल का कॉन्ट्रैक्शन पढ़ेंगे, स्लाइडिंग फिलामेंट थ्योरी। इसके अलावा हम स्मूथ मसल्स कैसे कॉन्ट्रैक्ट करते हैं ये भी पढ़ेंगे। आइसोटोनिक आइसोमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शंस आपको पढ़ने हैं। Then explain energy source and muscle metabolism. Then explain the gradation of muscular activity, muscular dystrophies, myopathies and ergography के बारे में जानेंगे। Demonstrate the effect of mild, moderate and severe exercise and record the changes in cardiorespiratory parameters. We have to demonstrate Harvard step test and describe the impact on induced physiological parameters in a simulated environment. Describe strength duration curve. Observe with computer assisted learning, amphibian nerve muscle experiment, amphibian cardiac experiment. That means muscle physiology को लेके ये आपका सिलेबस है, ये सारी चीजें आपको पढ़नी है। नाउ अब हम आ जाते हैं कि टॉपिक वाइज क्या-क्या चीजें हैं। टॉपिक्स जो जो आपके साथ कवर करूंगा मैं वो क्या-क्या हैं एक बार नजर डाल लीजिए। ये सारी चीजों का पीडीएफ भी आपको मिल जाएगा। न्यूरोमस्कुलर ट्रांसमिशन नंबर 2 पे, excitation contraction coupling. Number 3 molecular basis of MUSCLE CONTRACTION. आपने Human Physiology जब पढ़ा है क्लास 11th के सिलेबस में, वहां पे भी आपने बहुत सारी चीजें बेसिक्स ही आपने पढ़ी हुई हैं, लेकिन ऑफ कोर्स अब तो हम बहुत ज्यादा डिटेल में पढ़ेंगे। Chemical changes during skeletal muscle contraction, muscle metabolism, characteristics of skeletal muscle contraction, isotonic, isometric contractions, applied skeletal muscle physiology. जो किताब आपको दिख रही है इस समय स्क्रीन पे बनी हुई, that is Guyton and Hall text book of medical physiology. Medical physiology का जब भी जिक्र होता है बच्चे गाइटन, गैनोंग दो किताबों के बारे में जरूर जानते हैं। मैं आपको पर्सनली सजेस्ट करूंगा अगर आपने खरीदनी है Physiology की किताब तो गाइटन एंड हॉल की ये मेडिकल Physiology का जो थर्ड साउथ एशियन एडिशन है, इस समय मेरे हाथ में थर्ड एडिशन है, साउथ एशियन एडिशन खरीदिएगा।
गाइटन एंड हॉल का एक इंटरनेशनल एडिशन भी आता है। ये रहा जी मेरे पास इंटरनेशनल एडिशन, इस समय ये फोर्टीन्थ एडिशन है, लेकिन मैं पर्सनली सजेस्ट करूंगा कि आप ये वाला ना लें और आप साउथ एशियन एडिशन लें। अब आप सोचेंगे ऐसा क्यों, मैं उसका रीजन बताता हूं आपको। जो साउथ एशियन एडिशन है ना गाइटन की किताब का, ये strictly as per the syllabus, जो MBBS का सिलेबस इंडियन यूनिवर्सिटीज में पढ़ाया जाता है, जो कॉम्पिटेंसी बेस्ड सिलेबस है, पूरा कोड दिया हुआ है आगे कि कौन-कौन सा कॉम्पिटेंसी कोड है एंड क्या-क्या चीजें कवर्ड हैं। सो सबसे पहले तो आपको इसमें Physiology का सिलेबस मिल जाएगा। इंटरनेशनल वाला जो एडिशन है ना, उसमें ये सब चीजें नहीं मिलेंगी सिलेबस की। यहां पे इसमें आपके सिलेबस के अनुसार एक-एक चीज इस किताब में दी हुई है, ठीक है जी। एंड अगर हम गैनोंग का जिक्र करें, गैनोंग को समझ पाना काफी मुश्किल रहेगा आपके लिए अगर आपने ऑलरेडी कोई लेक्चर्स नहीं पढ़े हैं या टीचर से नहीं पढ़ी है physiology, then it will be very difficult. Ganong में सारी चीजें ना एक तरह से कोडेड हैं, आपको बार-बार पढ़ के समझना पड़ता है। लैंग्वेज इतनी सिंपल नहीं है इसकी गैनोंग किताब की। सो गाइटन का जो साउथ एशियन एडिशन है ना, that is the best one, right. चलो अब न्यूरोमस्कुलर ट्रांसमिशन का जब हम जिक्र करते हैं तो आपको क्या-क्या पढ़ना है इसमें। मैंने हर टॉपिक को सब टॉपिक और उसके भी सब टॉपिक्स में बांट दिया है। इतने सिंप्लीफाइड वे में आपको कंप्लीट टॉपिक पढ़ाया जाएगा, कपाट खुल जाएंगे दिमाग के। So you should know about motor end plate, then we'll be discussing about secretion of acetylcholine, drugs which are affecting the neuromuscular junction, physostigmine के बारे में बताऊंगा, बॉटुलिनम टॉक्सिन के बारे में हम पढ़ेंगे, and diseases of the neuromuscular junction. ठीक है जी। सो न्यूरोमस्कुलर ट्रांसमिशन में मेरे बेटा आपको ये सब चीजें पढ़नी है। नाउ मसल के NEUROMUSCULAR JUNCTION के डिटेल में जाने से पहले ऑब्वियस सी बात है कि हमें MUSCLES के बारे में कुछ बेसिक जानकारी जरूर होनी चाहिए, तभी हम आगे इतनी इंट्रिकेट डिटेल समझ पाएंगे। ठीक है जी। तीन तरह के जो MUSCLES हैं, cardiac muscles, smooth muscles, skeletal muscles, पहले हम उनका जिक्र करेंगे। ठीक है। About 40% of the body is skeletal muscle. शरीर का 40% जो है स्केलेटल मसल है और लगभग 10% कार्डियक एंड स्मूथ MUSCLES मिला करके हैं। जो कॉन्ट्रैक्शन के प्रिंसिपल्स हम स्केलेटल मसल के लिए पढ़ेंगे ना, लगभग ज्यादातर बातें सेम ही रहेंगी स्मूथ मसल की कॉन्ट्रैक्शन के लिए भी और कार्डियक मसल की कॉन्ट्रैक्शन के लिए भी। जो तीन तरह के MUSCLES हैं वो कौन-कौन से हैं? Cardiac muscles, cardiac word is related to heart, cardiac muscles are found in heart, a wall of the heart.
The second is smooth muscles and third is skeletal muscles, right? Now cardiac muscles striated हैं या स्ट्राइप्ड हैं। जब आप इन MUSCLE FIBRES को माइक्रोस्कोप के नीचे देखते हैं ना तो आपको धारियाँ नजर आती हैं, जैसे मेरी शर्ट पे ये स्ट्राइशंस नजर आ रही है ना, तो इसलिए कार्डियक MUSCLES को स्ट्राइटेड कहते हैं। कार्डियक MUSCLES जो हैं फंक्शनली इनवॉलंटरी हैं, आपके कॉन्शियस कंट्रोल में नहीं, आप अपनी मर्जी से दिल को नहीं धड़का सकते, it is involuntary. Smooth muscles को स्मूथ क्यों कहते हैं? Because इनमें कोई alternate light and dark bands नजर नहीं आते हैं, तो ये नॉन स्ट्राइटेड है, ये अनस्ट्राइप्ड है। पूरा डिटेल स्ट्रक्चर बताऊँगा स्मूथ MUSCLES का। स्पिंडल शेप्ड हैं, यूनिन्यूक्लिएट हैं, कैवियोले होते हैं, smooth muscles experience maximum stretching, every detail I will be discussing. अभी सिर्फ ऊपर सुपरफिशियल वे में आपको बता रहा हूँ कि तीन तरह के MUSCLES कौन-कौन से हैं। कार्डियक MUSCLES इनवॉलंटरी हैं, स्मूथ MUSCLES भी इनवॉलंटरी हैं। स्मूथ MUSCLES किसके रिस्पॉन्स में कॉन्ट्रैक्ट रिलैक्स करते हैं? ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम के रिस्पॉन्स में, हार्मोन्स के रिस्पॉन्स में, जैसे oxytocin hormone smooth muscles of uterus को कॉन्ट्रैक्ट करवाता है, राइट जी, एंड प्रोजेस्टेरोन हार्मोन जो है उनकी कॉन्ट्रैक्शंस को इनहिबिट करता है। Then skeletal muscles, skeletal muscle को स्केलेटल क्यों कहते हैं? क्योंकि हड्डियों के साथ जुड़े हैं, बोन्स के साथ जुड़े हैं, ये स्ट्राइटेड हैं। जब आप इन्हें माइक्रोस्कोप के नीचे देखेंगे आपको alternate light and dark band नजर आएँगे। और स्केलेटल MUSCLES वॉलंटरी हैं, मतलब ये आपके कॉन्शियस कंट्रोल में होते हैं, ठीक है जी। ब्रीफली देखते हैं cardiac muscles. Only heart contains cardiac muscles and they form the wall of the heart. Heart में जो वॉल है उसकी तीन लेयर्स होती हैं, सबसे अंदर एंडोकार्डियम, मिडल मायोकार्डियम और बाहर की तरफ पेरिकार्डियम। पेरिकार्डियम की भी फर्दर लेयर्स हैं, outer fibrous pericardium, inner serous pericardium. Serous pericardium की दो लेयर्स होती हैं, inner visceral pericardium, outer parietal pericardium. Now जो मिडल वॉल है ना हार्ट की, मिडल लेयर है हार्ट वॉल की, मायोकार्डियम, उसमें ये MUSCLES पाए जाते हैं और ये इनवॉलंटरी होते हैं। देखने में ये स्ट्राइटेड हैं but functionally cardiac muscles involuntary होते हैं। कार्डियक MUSCLE FIBRE का एनलार्ज्ड व्यू देखिए जरा, आप मेरे पीछे स्क्रीन पे आपको नजर आ रहा है। एक बात बता दूँ, डायग्राम्स इतने बेहतरीन होंगे यहाँ पे, पिक्चर्स, एनिमेशंस बहुत ही खूबसूरत आपको दिखाए जाएँगे। हर चीज सिंपल वे में with full details, crystal clarity के साथ आप तक पहुंचाना ही मेरा मकसद है, राइट। इसलिए आपकी तरफ से लाइक जरूर बनता है, बहुत सारा एफर्ट जाता है इस सेशन को बना के आप तक पहुँचाने के लिए। सुनो मेरे बच्चे, एक बड़ी इंपॉर्टेंट बात, जो एडजेसेंट कार्डियक MUSCLE FIBRES होते हैं ना, एडजेसेंट कार्डियक MUSCLE FIBRES के पास एक स्ट्रक्चर है जो ध्यान रखना है आपको, इंटरकैलेटेड डिस्क, ध्यान रखना ये।
जैसे ये कार्डियक मसल फाइबर है, दूसरा कार्डियक मसल फाइबर है, adjacent cardiac muscle fibres they have intercalated disc जिसमें कि गैप जंक्शंस है and they allow quick spreading of the cardiac impulse. So cardiac muscle fibres की विशेषता है, इनका लिपिड कंटेंट काफी हाई होता है कार्डियक मसल फाइबर्स का, they do not get fatigued, थकते नहीं है, दिल सारी उम्र धड़कता रहता है पर थकता नहीं है। बाकी कार्डियक मसल फाइबर्स की और डिटेल्स हमने आगे पढ़नी है, ये सिर्फ एक इंट्रोडक्शन है आपके लिए। स्मूथ MUSCLES को स्मूथ क्यों कहते हैं? क्योंकि इनमें alternate light and dark band नजर नहीं आते जब आप माइक्रोस्कोप के नीचे देखो, ये स्पिंडल शेप्ड होते हैं। स्पिंडल समझते हैं ना आप? स्पिंडल कोई भी ऐसी चीज होती है बेटा जो किनारों से तो, अ, पतली है और बीच में मोटी है। जैसे किनारों से पतली है और ये बीच में मोटे हैं, तो स्मूथ MUSCLES कुछ लगभग इस तरह के हैं और स्मूथ मसल में ये सिंगल न्यूक्लियस है, they are uninucleate. Skeletal muscle fibres multi nucleated होते हैं। स्मूथ MUSCLE FIBRES इनवॉलंटरी हैं। ये जितने हमारे हॉलो इंटरनल ऑर्गन्स हैं ना, जैसे एलिमेंट्री कैनाल है, ईसोफेगस से लेकर के एनस तक एंड करती है, स्मूथ MUSCLE FIBRES यहाँ पे पाए जाते हैं। हालांकि beginning of the digestive system and end of the digestive system में स्केलेटल वॉलंटरी MUSCLES भी हैं। एक्सटर्नल एनल स्फिंक्टर वॉलंटरी होता है, ईसोफेगस में भी एक स्फिंक्टर है, अपर ईसोफेजियल स्फिंक्टर, वो भी वॉलंटरी है। बाकी सारी जगह पे हमारे पेट में, इंटेस्टाइन में स्मूथ मसल फाइबर है, यूट्रस में, यूरिनरी ब्लैडर में, यूरिथ्रा में, ब्लड वेसल्स में, लिम्फ वेसल्स में, सब जगह स्मूथ MUSCLES होते हैं। रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में भी स्मूथ MUSCLES हैं। हमारी स्किन के जो बाल हैं, हम कहते हैं ना रोंगटे खड़े हो गए जैसे, तो वो जो muscles of the hair follicles हैं वहां पर भी स्मूथ MUSCLES प्रेजेंट हैं। ठीक है जी, इनमें स्ट्राइशंस नजर नहीं आती इसलिए इन्हें स्मूथ कहते हैं। कई जगहों पे शरीर में ऐसा भी है, जैसे गैस्ट्रोइंटेस्टिनल ट्रैक्ट की बात मैं करूं, जीआई ट्रैक्ट में स्मूथ MUSCLES में एक ऑटोरिथमिसिटी है। पेरिस्टालसिस पढ़ा है ना हमने, पेरिस्टालसिस क्या है? It is wave of contraction which passes from oral to anal region, it propels the food forwards, peristalsis. So the action of smooth muscles involuntary है and, uh, in certain cases the smooth muscles they show autorhythmicity also. ये भी आगे डिटेल में डिस्कस होगा। नाउ मजा आ रहा है जी, you are enjoying the session. Pramod, how are you? Slides beautiful है ना? चलो हम NEUROMUSCULAR JUNCTION तक पहुंचने वाले हैं धीरे धीरे। पहले हम स्केलेटल मसल का डिटेल स्ट्रक्चर देखें जरा। स्केलेटल मसल जो है, जब आपने मसल कहा, सपोज ये बाइसेप MUSCLES हैं, तो ये मसल किस चीज से बना है? मसल के अंदर होते हैं मसल फैसिक्यूलाई या मसल फैसिक्यूलस। मसल फैसिक्यूलस बना हुआ MUSCLE FIBRE से, राइट? सारे टर्मिनोलॉजी ध्यान रखना। सपोज करो ये एक मार्कर, ये पेन मेरे हाथ में, this is one muscle fibre. ऐसे ढेर सारे MUSCLE FIBRES को इमेजिन कर लो, एक बंडल बना दो, that is called muscle fasciculus या फैसिकल कह देते। Bundle of muscle fibres is muscle fascicle, और बहुत सारे मसल फैसिकल मिलकर के मसल बनाते हैं। ठीक है जी। मसल क्या है, मसल फैसिकल क्या है, मसल फाइबर क्या है, ध्यान रखिएगा।
मसल फाइबर की जो सबसे अंदर वाली कवरिंग होती है, that is what is called as endomysium. मैं ये सारी कवरिंग्स भी आपके साथ डिस्कस करूंगा अभी, चिंता मत कीजिए। बहुत सारे मसल फाइबर ने जब मसल फेसिकुलस बना दिया, मसल फेसिकल की कवरिंग होती है पेरीमाइसियम, और फिर सबसे बाहर वाली जो कवरिंग होती है पूरे मसल की, that is called as epimysium. और मसल जो है किसके साथ जुड़े होते हैं? बोन्स के साथ। कौन सी चीज मसल और बोन को जोड़ रही है? टेंडन, ठीक है। Tendons, they connect muscles with bones. सुनो, all the skeletal muscles are composed of numerous fibers ranging from, एक एक मसल फाइबर का जो डायामीटर है 10 से लेके 80 माइक्रोमीटर्स तक होता है। ज्यादातर स्केलेटल मसल्स में ऐसा है कि वो जो फाइबर है ना, वो उतनी ही लंबाई है उसकी जितनी कि पूरे मसल की है। In most skeletal muscles each fiber extends the entire length of the muscle, right? आगे देखते हैं। Except for about 2% of the fibers, each muscle fiber is usually innervated by only one nerve ending. ये बात बड़ी इंपॉर्टेंट है। एक मसल के अंदर ढेरों मसल फाइबर्स हैं। मसल फाइबर्स को नर्वस सिस्टम से ही तो कमांड जाएगी कॉन्ट्रैक्ट होने के लिए। It's the neurons which are going to give command to the muscle. तो न्यूरॉन और मसल का जंक्शन बनना है NEUROMUSCULAR JUNCTION. यहां क्या बात कही गई है? Each fiber is usually innervated by only one nerve ending located near the middle of the fiber. मान लो ये एक मसल फाइबर है, ये मसल फाइबर का मिडल रीजन है, यहां से आने वाला न्यूरॉन जो है वो लगभग मिडल में आके इसके साथ जंक्शन बनाता है, और एक मसल फाइबर के लिए हमने एक नर्व एंडिंग कही है। अब एक न्यूरॉन की एक एंडिंग इधर जा रही है, एक एंडिंग कहीं और भी जा सकती है। एक न्यूरॉन बहुत सारे मसल फाइबर्स को सप्लाई कर सकता है। क्लियर है जी? नाउ स्केलेटल मसल्स को स्केलेटल मसल कहते क्यों हैं, ये बात इंपॉर्टेंट है। These are so named because most skeletal muscles they move bones of the skeleton. हड्डियों के साथ जुड़े हैं टेंडन्स के जरिए, इसलिए स्केलेटल मसल कहा। लेकिन शरीर में कई जगह ऐसी हैं जहां पे स्केलेटल मसल्स प्रेजेंट हैं और बोन से कनेक्टेड नहीं है। टंग में भी तो स्केलेटल मसल है ना, जुबान में भी, right? Upper part of oesophagus has skeletal muscles, right? इसके अलावा और कहां है? एक्सटर्नल एनल स्फिंक्टर में, एक्सटर्नल यूरेथ्रल स्फिंक्टर में। जो डायफ्राम है हमारा मोस्ट इंपॉर्टेंट ब्रीदिंग मसल, वो भी तो स्केलेटल मसल है। Diaphragm is a skeletal muscle, ठीक है जी। Now a few skeletal muscle fibers they attach to and move the skin or other skeletal muscles. हम अपने शरीर में स्किन कहां पे मूव कर सकते हैं आप जानते हैं? माथे वाला रीजन जो है ना, फोरहेड रीजन, ऐसे ये देखिए, we can move our skin here, right? Otherwise हम अपनी स्किन मूव नहीं कर सकते। एनिमल्स जो है अपनी स्किन मूव कर लेते हैं। Now next point, Alternate light and dark bands present है, जिन्हें हम स्ट्राइएशंस कह देते हैं। They are seen when the tissue is examined with the microscope. मान लीजिए मैं कहूं कॉकरोच लेके आइए, एक उसके लेग MUSCLES निकालते हैं, कॉकरोच के लेग मसल फाइबर सेपरेट करके आपको माइक्रोस्कोप के नीचे दिखाऊं तो आपको कुछ इस तरह से नजर आएगा, alternate light and dark bands. कुछ एरियाज डार्क हैं, कुछ एरिया लाइट है। लाइट बैंड को आई बैंड भी कहते हैं, डार्क बैंड को ए बैंड भी कहते हैं। I stands for isotropic, A stands for anisotropic. ऐसा क्यों कहते हैं वो भी हम आगे पढ़ेंगे। फिलहाल हम सिर्फ बेसिक बातें जान रहे हैं तीनों तरह के MUSCLES के बारे में। अभी तक मैंने क्या बताया, एक मसल किससे बना है? बहुत सारे मसल फैसिक्यूलाई से। मसल फैसिक्यूलाई किससे बने हैं? बहुत सारे मसल फाइबर से। अभी हम एक मसल फाइबर के अंदर एंटर करके देखेंगे कि मसल फाइबर के अंदर और क्या-क्या स्ट्रक्चर्स हैं, मायोफाइब्रिल्स क्या होते हैं, मायोफिलामेंट्स क्या होते हैं, myosin protein, actin protein, troponin, tropomyosin, titin, desmin, एक एक प्रोटीन का रोल हम पढ़ेंगे। इतनी बातें समझ आ रही हैं जी ऑल माई राजा बेटा एंड रानी बेटियां, राइट? चलो साथ के साथ मैं पानी जरूर पी लूं क्योंकि गला थक जाता है ना जोर से बोलते हुए। हम्म, नाउ सुनो, <clears throat> स्केलेटल MUSCLES वॉलंटरी हैं, आपके कॉन्शियस कंट्रोल में है। डायफ्राम भी आपके कंट्रोल में है, हालाँकि ब्रेन के मेडुला रीजन से डायफ्राम को कमांड्स मिल रही हैं, वो अपने आप कॉन्ट्रैक्ट रिलैक्स कर रहे हैं, लेकिन हम जब चाहे अपना सांस रोक सकते हैं, चाहे थोड़ी देर के लिए रोके हम। So skeletal muscles they mainly work in a voluntary manner. अच्छा, आपको पता है जब कभी हमें शिवरिंग होती है, मान लो जब हमें ठंड लगती है बहुत ज्यादा, हम कांपने लगते हैं, तो शिवरिंग क्या है? शिवरिंग तो इनवॉलंटरी है, लेकिन उस इनवॉलंटरी शिवरिंग में MUSCLES कौन से इन्वॉल्व हैं? MUSCLES उस समय स्केलेटल MUSCLES इन्वॉल्व हैं। तो I can say that shivering is involuntary contraction of the voluntary skeletal muscles. ध्यान रखना ये बात, ठीक है जी। शिवरिंग थर्मोजेनेसिस, उससे हीट जनरेट होती है। Now, the activity of the skeletal muscles can be consciously controlled by neurons that are part of your somatic voluntary division of the nervous system. Nervous system में हम पढ़ेंगे कि हमारा ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम भी है, सोमैटिक नर्वस सिस्टम भी है। तो जो वॉलंटरी MUSCLES को कंट्रोल कर रहा है सोमैटिक नर्वस सिस्टम, वहाँ से कमांड्स आती है मसल को। जैसा आप इस डायग्राम में देख पा रहे हैं, स्पाइनल कॉर्ड से निकला एक न्यूरॉन और आके MUSCLE FIBRES के साथ NEUROMUSCULAR JUNCTION बना रहा है। ठीक है सुशील बेटा, प्रमोद क्लियर है जी, कृष्णा ओके। डायफ्राम का जिक्र मैंने करा।
Diaphragm is the most important muscle which is involved in breathing. Diaphragm continues to alternately contract and relax without conscious control. है ना, सोचना तो नहीं पड़ता डायफ्राम को कॉन्ट्रैक्ट करना है। ब्रेन के मेडुला रीजन में मेडुलरी रिदमिसिटी एरिया और वो डायफ्राम को अपने आप अप डाउन अप डाउन कर रहा है। डायफ्राम रप्चर हो जाए, पंक्चर हो जाए, इमीडिएट डेथ हो जाती है। You do not need to consciously think about contracting the skeletal muscles and maintain your posture or stabilize the body position. अच्छा, सेरिबेलम पता है ना, ब्रेन का cerebellum, it maintains your balance and equilibrium. Cerebellum से भी मसल्स को, स्केलेटल मसल को कमांड जाती है कि भाई कैसे खड़े रहना है, ऐसे इधर को गिर नहीं जाना है, बैलेंस बिगड़ने लगेगा तो मसल्स, टेंडन्स, ये सब सेरिबेलम को मैसेज भेज देंगे। सो मेरा कहने का मतलब है कि स्केलेटल मसल्स वॉलंटरी हैं, कॉन्शियस कंट्रोल में है, लेकिन कई उदाहरण, कई एग्जाम्पल आपको अपने शरीर में मिल जाएंगी जहां पे स्केलेटल मसल्स जो है एक इनवॉलंटरी तरीके से भी अपने आप रेगुलेट हो रहे हैं। स्केलेटल मसल्स के फंक्शन क्या है? बॉडी का मूवमेंट, लिम्स का movement, movement, locomotion skeletal muscles का फंक्शन है। बॉडी के पोजीशन को स्टेबलाइज करके रखना, ये मसल्स का फंक्शन है। स्टोरेज ऑफ सब्सटेंसेस, मसल्स में ग्लाइकोजन स्टोर्ड है, glucose is converted into glycogen, है ना, तो ग्लाइकोजन मसल्स में स्टोर रहता है। Every growing tissue of the body can store some amount of glycogen, liver and muscles can store large amount of glycogen, right. इसके अलावा मसल्स में हीट जनरेट होती है, शिवरिंग थर्मोजेनेसिस जिसका हम जिक्र कर रहे थे। मसल्स की कुछ अपनी खास प्रॉपर्टीज हैं, ये भी आपको पता होनी चाहिए। Excitability, contractibility, extensibility, elasticity. Muscle एक एक्साइटेबल टिश्यू है। एक्साइटेबल से क्या मतलब है? मान लीजिए मसल को एक स्टिमुलस दिया, स्टिमुलस का क्या मतलब है? Any kind of change in the external environment. Muscle को मैकेनिकल, केमिकल, इलेक्ट्रिकल स्टिमुलस आपने दिया, muscle is going to respond to that. So वो होता है excitability. It is the ability to respond to certain stimuli. कैसे, क्या हुआ response? By producing the signals. Muscle में सिग्नल जनरेट होता है जिसे हम एक्शन पोटेंशियल कहते हैं, जो अभी हम आगे डिस्कस करेंगे। सेकेंड प्रॉपर्टी, मसल में कॉन्ट्रैक्टेबिलिटी है। कॉन्ट्रैक्टेबिलिटी का मतलब है it is the ability to contract forcefully when stimulated by an action potential. Muscle को आपने स्टिमुलस दिया, स्टिमुलस अगर थ्रेशोल्ड वैल्यू का है तो मसल ने कॉन्ट्रैक्ट करना है, मसल कॉन्ट्रैक्ट कर जाते हैं, यही उनकी प्रॉपर्टी है, that is contractibility. आप पीछे देख सकते हैं, वीडियो में आपको दिख रहा है किस प्रकार दो जी लाइंस या जेड लाइंस करीब आ रही हैं जब मसल कॉन्ट्रैक्ट करते हैं। ये जी लाइन क्या है, actin, myosin, sarcomere, M line, H zone, everything I will be explaining in this session आगे जैसे जैसे हम बढ़ेंगे। मसल की एक और प्रॉपर्टी है एक्सटेंसिबिलिटी। एक्सटेंड होते हैं। एक्सटेंसिबिलिटी, एक्सटेंसिबिलिटी का मतलब है It is the ability of the muscular tissue to stretch without being damaged. Muscle को आप स्ट्रेच भी कर सकते हैं, सिर्फ मसल कॉन्ट्रैक्ट नहीं हो रहे, स्ट्रेच भी तो हो रहे हैं और वो डैमेज नहीं होते हैं। So it allows a muscle to contract forcefully even if it has already been stretched. ये उनकी एक विशेषता है। अब ध्यान रखना यहां पे, शरीर में कौन से ऐसे MUSCLES हैं जो सबसे ज्यादा स्ट्रेचिंग को सहते हैं? Smooth muscle. Smooth muscles they experience greatest amount of stretching. आप यूट्रस का उदाहरण ले लीजिए। यूट्रस में जब बेबी डेवलप हो रहा है तो यूट्रस के स्मूथ मसल स्ट्रेच हो रहे हैं ना, साइज कितना बड़ा हो जाता है। So smooth muscles they experience maximum stretching, right? I ask, is it clear? Another property, elasticity. Elasticity is the ability of the muscles to return to their original length and shape after contraction. Muscle contract हो गया, कॉन्ट्रैक्शन के बाद अपनी ओरिजिनल शेप में भी वो आ जाते हैं, ओरिजिनल लेंथ में आ जाते हैं। क्लियर है जी? ये प्रॉपर्टीज याद रहेंगी, इलास्टिसिटी, एक्सटेंसिबिलिटी, कॉन्ट्रैक्टिबिलिटी, एक्साइटेबिलिटी, ये विशेषताएं हैं MUSCLES की। स्केलेटल मसल की अगर मैं स्ट्रक्चर की बात करूं, each skeletal muscle is actually a separate organ. एक मसल एक ऑर्गन है जिसके अंदर hundreds to thousands of cells हैं। You know, cells they group to form tissues, tissues form organs. Muscle के अंदर जो सैकड़ों या हजारों सेल्स हैं उन्हें कहा जाता है MUSCLE FIBRES. फाइबर क्यों कहा? क्योंकि वो सेल बड़े लंबे लंबे हैं, right? One muscle fibre can be up to 30 centimetres long also, इतना लंबा भी हो सकता है एक मसल फाइबर, ठीक है। मसल फाइबर और मसल सेल एक ही बात है। Muscle cell and muscle fibre are same, right? तो एक मसल में ढेरों MUSCLE FIBRES हैं, इसके अलावा मसल में कनेक्टिव टिश्यू भी होगा, ब्लड वेसल्स भी होंगी, लिम्फ वेसल्स भी होंगी, नर्व्स भी होंगी, राइट? नो, इस डायग्राम को देखो गौर से, ये एक कंप्लीट मसल दिखाया गया आपको, सारी चीजें हाईलाइट करते हैं। ये है जी बोन, बोन के साथ मसल जुड़ा है टेंडन से, राइट? पूरे मसल की सबसे बाहर वाली कवरिंग क्या बताई थी? एपीमाइसियम। पूरे मसल की सबसे बाहर वाली कवरिंग एपीमाइसियम। एक मसल के अंदर आपको ये बंडल्स नजर आएंगे जिन्हें कहते हैं फेसिकल्स या fasciculi, muscle fascicles. Muscle fascicle की कवरिंग क्या है? मसल फेसिकल की कवरिंग है पेरीमाइसियम। एक मसल फेसिकल के अंदर से ढेर सारे MUSCLE FIBRES निकलेंगे। सो बहुत सारे मसल फाइबर मिलके एक फेसिकल बना रहे हैं। मसल फाइबर की कवरिंग क्या है? एंडोमाइसियम। तो आपको ध्यान रहेगा किस प्रकार से ये लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन है। Muscle covering is perimysium. Muscle is made up of many muscle fasciculi.
मसल फैसिकुलाई की covering perimysium. One muscle fasciculi is made up of many muscle fibers. The covering of one muscle fiber is endomysium. So endomysium, perimysium, epimysium. Muscle fiber, muscle fasciculus, muscle. Muscle is connected to bone by tendon. इसके अलावा मसल के बीच बीच में ब्लड वेसल्स भी होंगी, नर्व्स भी होंगी, वो सब चीजें तो होंगी ही होंगी, राइट? क्लियर है जी? चलो आगे देखें इधर। The outermost layer which is covering the entire muscle, the outermost layer is called epimysium. Very good, ये आपको याद हो गया। Then what is perimysium? Perimysium surrounds group of 10 to 100 or more muscle fiber. ये एक मसल फाइबर, ये दो, ये तीन, ये चार, सौ मसल फाइबर जुड़ गए, एक बंडल बन गया। जैसे झाड़ू की तीलियां समझ लो, झाड़ू होता है ना, झाड़ू में एक तीला जो है, एक तीली जो है उसकी वो एक मसल फाइबर है, पूरे का पूरा झाड़ू मसल फेसिकल है। और ढेर सारे झाड़ू इकट्ठे कर लो और उन्हें बांध दो रस्सी से, वो पूरी चीज मसल हो जाएगी। I think अब आपको क्लियर हो गया ये, राइट जी। Many muscle fascicles, they are large enough to be seen with the naked eye. Muscle fascicles को नेकेड आई से देख सकते हैं, मसल को तो देखते ही देखते हैं, मसल फैसिकुलाई को भी आप देख सकते हैं। चलिए इन्हीं कवरिंग्स को लेकर के एक और ब्यूटीफुल सा डायग्राम आपके लिए। राजा बेटा देखिए, ये है क्या चीज? हड्डी, बोन। बोन के साथ ये रहा टेंडन, कनेक्टिव टिश्यू। जो एपीमाइसियम है ना, गौर से देखना, एपीमाइसियम ही जाके टेंडन के साथ कंटिन्यू हो जाती है। एपीमाइसियम लेयर ही टेंडन के साथ कंटिन्यू हो गई। पेरियोस्टियम क्या है? बोन की अपनी सबसे बाहर वाली लेयर। बोन की हिस्टोलॉजी में पढ़ेंगे, outermost layer of the bone is periosteum. Bone में बोन का मैट्रिक्स है, अंदर एंडोस्टियम है, बोन मैरो है, वो बोन में पढ़ेंगे, ठीक है बेटा। अभी देखो इतने हिस्से से पेरीमाइसियम, एपीमाइसियम जब हटा दिया तो उसके नीचे हमें बंडल्स नजर आए, फेसिकल्स। फेसिकल्स की जो अपनी कवरिंग है that is perimysium. Fascicle की कवरिंग पेरीमाइसियम, राइट। अब पेरीमाइसियम हटाई, फेसिकल दिखा, उसके अंदर मसल फाइबर दिखा। मसल फाइबर के अंदर क्या होगा फर्दर? मायोफाइब्रिल्स, और वो बने हैं मायोफिलामेंट्स से। Is it clear जी? मजा आ रहा है? एक बार चलो लाइक्स का राउंड हो जाए, जिन्होंने अभी तक लाइक का बटन नहीं दबाया, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, इसे बेल आइकन को हिट कीजिए। प्लेलिस्ट में जो पीछे के वीडियोस हैं एनाटॉमी के, Physiology के, बायोकेमिस्ट्री के, वो भी आप जरूर देखिए। आपकी MBBS की प्रिपरेशन में आपको बहुत आसानी हो जाएगी। चलो मसल फाइबर का स्ट्रक्चर और डिटेल में जानते हैं। एक मसल फाइबर की बात कर रहा हूं मैं बेटा, वन मसल फाइबर, देखना एक सिंगल मसल फाइबर है। सपोज ये बना दिया मैंने एक single muscle fibre elongated structure. इसकी जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन है, the plasma membrane of the muscle fibre is called what? Sarcolemma. अभी हम सार्कोलेमा का भी स्ट्रक्चर समझेंगे। The plasma membrane of the muscle fibre is sarcolemma.
अब ये मसल फाइबर, एक मसल फाइबर एक सेल है, it is one single cell. तो सेल की प्लाज्मा मेम्ब्रेन है सार्कोलेमा, इसके अंदर साइटोप्लाज्म भी होगा, तो that is what is called as sarcoplasm. So sarcoplasm is what? It is the cytoplasm of the muscle fibre. इसके अलावा सार्कोप्लाज्म में ढेर सारा ग्लाइकोजन भी होता है। मैंने थोड़ी देर पहले ही बताया that muscles they store glycogen, और यहां पे एटीपी का निर्माण हो रहा है। इसके अलावा मसल के जो माइटोकॉन्ड्रिया होते हैं ना, the mitochondria they are called sarcosomes. इसके अलावा जो एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम होता है मसल फाइबर में, that is called sarcoplasmic reticulum. Muscle fibres में ढेर सारे न्यूक्लियस हैं, it is a multi nucleated structure, और न्यूक्लियस ना सेंटर में नहीं होते, these nuclei are located towards the periphery. अब ऐसा क्यों है उसका रीजन भी अभी समझेंगे, ये ढेर सारे न्यूक्लियस क्यों हैं इसका कारण भी हम समझेंगे। ओके बेटा, now sarcolemma, what is sarcolemma? The plasma membrane of the muscle fibre. अच्छा, अब सार्कोलेमा को और डिटेल में अगर हम जानें, sarcolemma consists of a true cell membrane यानी प्लाज्मा मेम्ब्रेन। सेल मेम्ब्रेन है, प्लाज्मा मेम्ब्रेन तो है ही है, उसके साथ साथ ना सार्कोलेमा में एक आउटर कोट होता है पॉलीसेकेराइड्स का, जिसमें बहुत सारे कोलेजन फाइबर्स भी हैं। सार्कोलेमा का डिटेल स्ट्रक्चर बता रहा हूं। इसमें प्लाज्मा मेम्ब्रेन है which is bilayer of phospholipids. उस बाई लेयर ऑफ फॉस्फोलिपिड्स के बाहर there is an outer coat made up of thin layer of polysaccharide material and it contains numerous thin collagen fibers also. इस डायग्राम में आपको क्या दिख रहा है जी? एक मसल फाइबर के अंदर से आपको निकाल करके मायोफाइब्रिल दिखाया गया है। मसल फाइबर में क्या है? मायोफाइब्रिल। मैं लिख रहा हूं ये बात, अभी तक हम जो बातें कर रहे हैं बेटा वो मसल फाइबर के बारे में कर रहे हैं। मसल फाइबर के अंदर और डिटेल में चले जाएंगे तो हमें ऑर्गेनल्स नजर आएंगी, मायोफाइब्रिल्स। मायोफाइब्रिल्स किससे बने हुए हैं? ये मायोफिलामेंट से बने हैं। मायोफिलामेंट्स दो तरह की होती हैं, थिक मायोफिलामेंट जिनमें मायोसिन प्रोटीन है एंड थिन मायोफिलामेंट जिसमें एक्टिन प्रोटीन है, और एक्टिन के अलावा ट्रोपोनिन ट्रोपोमायोसिन भी है। ओके, नाउ सार्कोलेमा का जिक्र कर रहा हूं अभी मैं। At each end of muscle fibre, muscle fibre के दोनों सिरों की तरफ, एंड की तरफ, the surface layer of sarcolemma fuses with the tendon fibre. Tendon के साथ ही ये सार्कोलेमा आगे कंटिन्यू हो जाती है, और वो जो टेंडन फाइबर्स हैं, the tendon fibres they collect into bundles to form muscle tendons, and you know muscle tendons are going to connect muscles to bones. पूरे मसल का स्ट्रक्चर समझना जरूरी है नरगिस बेटा, ठीक है, तभी आप जान पाएंगे इस चीज को, NEUROMUSCULAR JUNCTION को।
चलिए जी, मसल फाइबर एक सेल है, 30 सेंटीमीटर तक लंबा हो सकता है, प्लाज्मा मेम्ब्रेन है और साथ में बाहर एक पॉलीसेकेराइड की लेयर है जो मिलके सार्कोलेमा बना रहा है। साइटोप्लाज्म को सार्कोप्लाज्म कहते हैं। सार्कोप्लाज्म में एक रेड कलर्ड प्रोटीन है जिसे हम कहते हैं मायोग्लोबिन। जैसे हमारे ब्लड में आरबीसीज में हीमोग्लोबिन है, मसल फाइबर्स में मायोग्लोबिन है। Myoglobin is oxygen storing protein. It has very high affinity for oxygen. It binds with the oxygen molecules that diffuse into muscles from the surrounding interstitial fluid. Muscle के आसपास इंटरस्टिशियल फ्लूइड है, हर सेल के बाहर इंटरस्टिशियल फ्लूइड है, वहां से ऑक्सीजन डिफ्यूजन के जरिए मसल फाइबर के अंदर पहुंची, मायोग्लोबिन ने उसे पकड़ लिया। Myoglobin will release oxygen when it is needed by mitochondria. So this myoglobin passes on the oxygen to the mitochondria यानी सार्कोसोम्स। अब हम आ गए मसल फाइबर की नेक्स्ट ऑर्गेनल के बारे में, यानी mitochondria. What are mitochondria of the muscle fibres called? Sarcosomes. आप जानते हैं सेल का पावर हाउस होता है माइटोकॉन्ड्रिया। माइटोकॉन्ड्रिया की पोजीशनिंग किस तरह से है इसमें? It lies in rows throughout the muscle fibre. पूरे मसल फाइबर में माइटोकॉन्ड्रिया फैले हुए हैं and strategically they are very close to the muscle proteins which are using ATP during contraction. हम अभी देखेंगे कि कौन से मसल प्रोटीन्स एटीपी का इस्तेमाल कर रहे हैं। अब आप इस डायग्राम में माइटोकॉन्ड्रिया की पोजीशन को देखिए। ये जो आपको नजर आ रहा है ये रहा माइटोकॉन्ड्रियन, ये गोल्डन से कलर से दिखाया, ऐसे राजमा के दाने जैसा लग रहा है ना। और ये रहा जी माइटोकॉन्ड्रिया, कितने सारे माइटोकॉन्ड्रिया यहां दिखाए हुए हैं। Can you see this? These are mitochondria. इसके अलावा एक चीज और देखो, ये जो ट्यूब्यूल्स का नेटवर्क सा नजर आ रहा है ना आपको, पूरा जैसे छोटी छोटी पाइप्स का जाल फैला हुआ है, यही तो है सार्कोप्लाज्मिक रेटिक्यूलम। जैसे एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम होता है सेल में, मसल फाइबर में एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम को सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम कहते हैं। सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम का काम होता है कैल्शियम आयंस को स्टोर करना। MUSCLE CONTRACTION के लिए कैल्शियम का बड़ा इंपॉर्टेंट रोल है। सो कैल्शियम आयंस प्रेजेंट होते हैं किसमें? सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम में। इस डायग्राम में आपको और क्या-क्या चीजें नजर आ रही हैं? आपको न्यूक्लियस नजर आ रहा है, मसल फाइबर का plasma membrane sarcolemma, cytoplasm is sarcoplasm, fibre के अंदर ये रहा मायोफाइब्रिल। फिर हमने एक मायोफाइब्रिल को निकाल के जूम करा मसल फाइबर के अंदर से, जैसे ये मेरा पेन है, ये मसल फाइबर है, इसके अंदर रिफिल है, मान लो उसके अंदर ढेर सारे रिफिल्स हैं, एक रिफिल एक मायोफाइब्रिल है, वो खींच के निकाला बाहर। अब उस मायोफाइब्रिल में देखो किससे बना हुआ है, फिलामेंट से, थिक फिलामेंट और थिन फिलामेंट। उनका अरेंजमेंट कुछ इस तरह से है कि सार्कोमियर्स बनते हैं। सार्कोमियर्स अभी हम आगे डिस्कस करेंगे, ठीक है। फिलहाल मैंने क्या बताया यहां पे, मसल के माइटोकॉन्ड्रिया which are sarcosomes, बहुत सारे माइटोकॉन्ड्रिया प्रेजेंट हैं।
सार्कोप्लाज्मिक रेटिक्यूलम। सार्कोप्लाज्मिक रेटिक्यूलम का काम क्या है यहां पे देख लेते हैं। कैल्शियम का स्टोरेज, कैल्शियम यहां पे रिलीज होगा और वापस कैल्शियम इसमें जाएगा। सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम में एक प्रोटीन प्रेजेंट है, calsequestrin. Calsequestrin is the calcium binding protein. Sarcoplasmic reticulum के पास ढेर सारे कैल्शियम आयंस हैं। जब एक्शन पोटेंशियल आएगा, हम पढ़ेंगे डाईहाइड्रोपायरिडीन रिसेप्टर्स का रोल, रायानोडीन कैल्शियम रिलीज चैनल्स किस प्रकार से खुलते हैं। सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम से ढेर सारा कैल्शियम निकलता है, पूरे मसल में कैल्शियम का सैलाब आ जाता है, फ्लड आ जाता है कैल्शियम का, और ट्रोपोनिन कहता है मैं कैल्शियम को पकड़ लूंगा, कैल्शियम ट्रोपोनिन के साथ जुड़ता है, फिर MUSCLES कॉन्ट्रैक्ट करते हैं। वो पूरा लंबा चौड़ा मैकेनिज्म हमने पढ़ना है, that is called the sliding filament theory of the muscle contraction. फिलहाल आपने क्या जाना, मसल फाइबर के एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम को सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम कहते हैं। उसका काम है कैल्शियम को स्टोर करना, कैल्शियम को फिर स्टोर करके रिलीज भी करना है और वापस कैल्शियम को रीअपटेक भी कर लेना है। एक ये ब्यूटीफुल सा पिक्चर देखिए, यहां पे आपको मसल फाइबर का न्यूक्लियस दिखाया गया है। मैंने कहा था ना मल्टी न्यूक्लिएटेड है। स्केलेटल मसल फाइबर्स जो होते हैं, skeletal muscle fibres are multinucleated because they are formed by fusion of many myoblasts. अभी मैं आपको डेवलपमेंट ऑफ द मसल बताऊंगा। न्यूक्लियस सेंटर में नहीं है, न्यूक्लियस पेरिफेरी की तरफ है। The multiple nuclei of the skeletal muscle fibers are located just beneath the sarcolemma. Otherwise her cell में तो सेंटर में न्यूक्लियस होता है। मसल फाइबर की ये विशेषता है कि मसल फाइबर का न्यूक्लियस जो होता है वो पेरीफेरी की तरफ है। ये एक न्यूक्लियस दिखा, ये दूसरा न्यूक्लियस दिखा। अब आपको दिख रहा है मसल फाइबर का ये रहा सार्कोप्लाज्म, ये प्लाज्मा मेम्ब्रेन सार्कोलेमा, ये मायोफिलामेंट्स जिन्होंने मिलकर के मायोफाइब्रिल्स बनाए हैं। ये एक मसल फाइबर दिखाया। क्लियर है जी? Right? Enjoying the session? Good. Simple लग रही है ना चीजें, कुछ भी नहीं है मुश्किल, गर ठान लीजिए, बस एक बार मेरा कहा मान लीजिए। जिस प्रकार से मैं कह रहा हूं पढ़ने को वैसे पढ़ते रहिए, आपके लिए कुछ भी मुश्किल नहीं रहेगा। ओके, आगे बढ़ते हैं। <clears throat> नाउ मसल फाइबर की जो मेम्ब्रेन है सार्कोलेमा, इसमें ना ऐसे ऐसे इनफोल्डिंग्स होती हैं, उन्हें टी ट्यूब्यूल्स कहते हैं। Thousands of tiny invaginations of the sarcolemma called transverse tubules, they tunnel in from the surface. मैं बताता हूं, सपोज करो ये मसल फाइबर है भाई, ये एक लंबी सी ट्यूब्यूल आ गई, this is T tubule. Plasma membrane ने कहा मैं ऐसे ऐसे इनफोल्डेड होंगी कई जगहों पे। So this structure is called T tubule, the infolding of the sarcolemma, transverse tubule, इन्हीं ट्रांसवर्स ट्यूब्यूल्स के थ्रू एक्शन पोटेंशियल अंदर जाएगा, जो हम पढ़ेंगे कि कैसे एक्शन पोटेंशियल जनरेट हो रहा है। ओके, अब ये जो डायग्राम साइड में दिया हुआ है इससे भी गौर से पहचानो। देखो एक बात और बता दूं, ये सारा पीडीएफ आपको मिल जाएगा, आप टेलीग्राम पे मेरे साथ जुड़िए, व्हाट्सएप ग्रुप्स पे जुड़ जाइए, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी आप देख लेना, लिंक डाल दूंगा मैं इसका। मैं एक चीज आपसे जरूर चाहूंगा, सेशन खत्म होने के बाद जब आप देख लेना सेशन पूरा, आप कमेंट जरूर कीजिएगा अपने व्यूज कि आपको सेशन कैसा लगा, कौन सी चीज बहुत बेहतरीन लगी और, और क्या इंप्रूवमेंट आप चाहते हैं इन सेशंस में, राइट। चलो मैं ये वाला डायग्राम भी आपको एक्सप्लेन कर दूं, सारी लेबलिंग। सबसे बाहर सार्कोलेमा क्लियर है जी, फिर आपको ये ढेर सारे मायोफाइब्रिल्स लाल रंग के लंबे लंबे डंडे नजर आ रहे हैं, ये मायोफाइब्रिल है, ये एक मसल फाइबर है। जैसे ये मेरा एक मार्कर है, इसके अंदर मान लो ढेर सारे रिफिल्स हैं, एक एक रिफिल एक मायोफाइब्रिल है। ओके, मायोफाइब्रिल खुद किससे बना है? मायोफिलामेंट से बना है। ये जो हरे हरे रंग का आपको पूरा जाल फैला नजर आ रहा है, that is sarcoplasmic reticulum, जो कैल्शियम आयंस को स्टोर करेगा। इसके अलावा ये स्ट्रेटेजिकली लोकेटेड माइटोकॉन्ड्रिया हैं, ठीक है बेटा। ये टर्मिनल सिस्टर्ने हैं सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम के, जो हम डिस्कस करेंगे। और ये जो नीले से रंग का स्ट्रक्चर नजर आ रहा है ना यहाँ पे, ये न्यूक्लियस है। This is what is nucleus. Clear है? ब्यूटीफुल डायग्राम, ग्रेट, वंडरफुल। चलो आगे बढ़ते हैं। नाउ टी ट्यूब्यूल्स जो होते हैं बेटा, ध्यान दीजिएगा, T tubules are open to the outside of the fibre. कैसे? ये देखो, ये सार्कोलेमा, ये एक टी ट्यूब्यूल, ये ऐसे गया, ऐसे ये दूसरा टी ट्यूब्यूल, तो ये आउटसाइड की तरफ ओपन ही तो है, ये छेद ही तो होंगे, ये ओपनिंग ही तो होंगे, तो इंटरस्टिशियल फ्लूइड तो भरा होगा इनमें। T tubules are open to the outside of the fibre and they are filled with interstitial fluids. So muscle action potential travels along the sarcolemma and through the T tubules. हम देखेंगे कि किस प्रकार से जो एक्शन पोटेंशियल है वो ट्रेवल करके जाता है सार्कोलेमा में और फिर वो टी ट्यूब्यूल्स के जरिए अंदर पहुंचता है, मसल के डीप में पहुंचता है और कैसे कैल्शियम को रिलीज करवाता है। ये जो अरेंजमेंट है टी ट्यूब्यूल्स का, this arrangement ensures that the action potential excites all parts of muscle fiber at essentially the same time. जो एक्शन पोटेंशियल ने फैलना है पूरे मसल फाइबर में सेम टाइम पे फैले, ताकि सारा मसल एक साथ कॉन्ट्रैक्ट करे। ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात लिखी हुई है ये। ओके, चलिए एक और ब्यूटीफुल सा डायग्राम देख लीजिए। लंबाई में आपको ढेर सारे मायोफाइब्रिल्स दिखाए हैं, कैसे उनके चारों तरफ सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम लिपटी हुई हैं, माइटोकॉन्ड्रिया कहां कहां लोकेटेड है, सारी चीजें गौर से देख लीजिए। डार्क बैंड, लाइट बैंड, जिन्हें आगे मैं डिटेल में एक्सप्लेन करूंगा आपको। क्लियर है इतना? ऑल my राजा बेटा एंड रानी बेटियां, वर्ल्ड फेमस डॉक्टर बनना है, एफर्ट तो लगाना पड़ेगा आपको।
Hmm, thank you Irfan, thank you so much. चलिए जी, <clears throat> अभी तक मैंने सिर्फ आपको मसल फाइबर के बारे में बताया है, मसल के अंदर मसल फेसिकुलस, मसल फेसिकुलस के अंदर मसल फाइबर। अब मैं आपको बताने जा रहा हूं development of the muscle. Skeletal muscles develop कैसे करते हैं। एक एम्ब्रियो, एक भ्रूण जब अपने मदर के यूट्रस में डेवलप कर रहा है तो उसमें मसल बनाने वाले सेल्स होते हैं। एम्ब्रियो के जो मसल बनाने वाले सेल्स होते हैं बेटा, what are they called? Myoblasts. तो एक सवाल ये हो गया, the muscle forming cells of the embryo are called what? Myoblasts. बहुत से मायोब्लास्ट आपस में फ्यूज कर जाते हैं and they form a single elongated structure that is called muscle fibre. तो आप देखिए ये मायोब्लास्ट आपस में फ्यूज करे, ये दिख रहा है इनका फ्यूजन हो रहा है सेल्स का। So fusion of myoblast resulting in formation of muscle fibre. जैसे आप एक नन्हा सा मसल फाइबर देख पा रहे हैं जिसे इमेच्योर मसल फाइबर कहा गया। मैं यहां पे बना के दिखा दूं। Suppose one myoblast, another myoblast, another myoblast, ये हर मायोब्लास्ट के न्यूक्लियस, बहुत सारे मायोब्लास्ट आपस में फ्यूज करेंगे तो एक सिंगल इलोंगेटेड सिलेंड्रिकल स्ट्रक्चर बनाएंगे। उस सिंगल इलोंगेटेड सिलेंड्रिकल स्ट्रक्चर को ही एक मसल फाइबर कहते हैं। इसी मसल फाइबर को ही मायोसाइट भी कह देते हैं और ये मायोसाइट एक सिंगल सेल है क्योंकि ये बहुत सारे मायोब्लास्ट की फ्यूजन से बना है और हर मायोब्लास्ट का न्यूक्लियस भी इसमें होगा, इसीलिए तो ये मल्टी न्यूक्लिएटेड है, राइट। और इस मसल फाइबर की फर्दर एक कवरिंग होगी। अच्छा, आप मुझे बता दो ये कौन सी कवरिंग होगी, कैन यू टेल मी? थोड़ी देर पहले ही बताया था, मसल फाइबर की सार्कोलेमा जो है उसके बाहर भी एक कवरिंग होती है। That covering is what is endomysium. अब आपको समझ आया एंडोमायोसियम और उसके नीचे sarcolemma. Is it clear? Right? Clear है बेटा? Sahiba, Neha, it's clear to you? Wonderful. अच्छा, अब एक चीज और देखो, यहां पे ना एक और सेल्स दिखाए हुए, सैटेलाइट सेल्स। ये सैटेलाइट सेल्स क्या होते हैं, गौर से सुनना। कुछ मायोब्लास्ट ऐसे होते हैं जो हमारे जन्म के बाद भी हमारे मसल्स में परसिस्ट करते हैं। They are called satellite cells. Certain myoblasts, they persist in the muscle even after birth. These myoblasts, they help in minor repair of the muscle injury. Muscle में कोई थोड़ी मोटी टूट फूट हुई है, इंजरी हुई है, ये सैटेलाइट सेल्स उसे रिपेयर कर लेते हैं। क्लियर है? राइट? चलो डेवलपमेंट ऑफ मसल आप समझे, देखते हैं इस चीज को। मायोब्लास्ट क्या होते हैं, मेरे पीछे पीछे आप भी बोलेंगे। Myoblasts are the muscle forming cells present in an embryo. इतने सिंपल तरीके से, इतने साधारण तरीके से, सहज तरीके से और किसी चैनल पे आपको शायद MBBS के लेक्चर्स नहीं मिलेंगे। एग्री करते हैं इस बात से?
मायोसाइट क्या होता है? मायोसाइट को ही मसल फाइबर भी कहते हैं भाई। Many myoblasts, they fuse to form single muscle fiber. एक मसल फाइबर एक सेल है, एक मायोसाइट है, 30 सेंटीमीटर तक लंबा हो सकता है, उसकी कवरिंग एंडोमाइसियम होती है। सो मायोब्लास्ट से बना मायोसाइट, अब बहुत सारे मसल फाइबर्स ने मिलके क्या बना दिया? Muscle fasciculus. How can we define muscle fasciculus? Bundle of the muscle fibers covered by perimysium. एक मार्कर, एक दूसरा मार्कर, एक और, इसके ऊपर एक टेप लपेट दो जिससे ये बंडल पूरा बंध जाए, that is perimysium. फिर ऐसे बहुत सारे बंडल्स ने मिलके बनाया है muscle. Many muscle fasciculi group to form muscle और उसकी कवरिंग एपीमाइसियम। I hope इतना आपको क्लियर हुआ बिल्कुल मसल फाइबर का स्ट्रक्चर। एक बार फिर से देखिए इस बेहतरीन सी स्लाइड के जरिए, एक मसल में से मैंने मसल फैसिक्यूलस निकाला। मसल में से क्या निकाला हमने? ये देखिए मसल फैसिक्यूलस। मसल फैसिक्यूलस किससे बने? इसमें से क्या निकाला? मसल फाइबर। फिर एक फाइबर में से हमने क्या निकाला? मायोफाइब्रिल। कितना ब्यूटीफुली है, इससे ज्यादा सिंपल तरीके से तो कोई नहीं समझा सकता, right? Muscle, muscle fasciculus, muscle fibre, myofibril, myofibril के अंदर मायोफिलामेंट्स, राइट? ठीक है, लाइक करा है ना सबने? जिसने नहीं करा लाइक अभी जल्दी से लाइक का बटन दबाओ, आपके लाइक्स मेरे लिए एटीपी का काम करते हैं। चलो अब इधर देखो भाई, एक और खूबसूरत सी स्लाइड। ईच मसल फाइबर, अब हम कहां पहुंच गए? हम ना अल्ट्रा स्ट्रक्चर में पहुंच गए, और ज्यादा डिटेल में मसल फाइबर के अंदर चले जाओ। पहले मसल के अंदर गए थे मसल फैसिकुलस, मसल फैसिकुलस के अंदर गए मसल फाइबर, मसल फाइबर के अंदर क्या है देखते हैं जी। Each muscle fiber contains several hundred to several thousand myofibrils. 100 से लेके हजारों तक मायोफाइब्रिल होंगे। ईच मायोफाइब्रिल, फिर वो मायोफाइब्रिल किससे बना है? 1500 एडजेसेंट मायोसिन फिलामेंट्स एंड 3000 actin filaments. Each myofibril is composed of about 1500 myosin filaments, 3000 actin filaments. याद रहेगा ये नंबर। ये सारी बातें जो स्टैंडर्ड मेडिकल बुक्स है ना, जैसे मैं अभी जिक्र कर रहा था गाइटन का, मैंने आपको बताया कि गाइटन का अगर आपने एडिशन खरीदना है तो कौन सा वाला लेना है, ये देख लीजिए, Guyton and Hall text book of medical physiology South Asian edition लीजिएगा, ये आपके सिलेबस के हिसाब से बहुत बेहतरीन तरीके से लिखी हुई है। ओके, आगे बढ़ते हैं। मायोफाइब्रिल में क्या है? और ज्यादा छोटे स्ट्रक्चर्स हैं which are called myofilaments. Myofilaments दो तरह की हैं, मैं यहां पे लिख रहा हूं, मायोफाइब्रिल में ढेर सारी मायोफिलामेंट्स हैं।
Myofilaments are of two types. There are thick myofilaments and there are thin myofilaments. Thick मतलब मोटा, है ना, मोटा। एम से मोटा, एम से मायोसिन, ऐसे याद कर लो। थिक फिलामेंट्स में कौन सा प्रोटीन है? Myosin protein. थिन पतला, एक्टिन, एक्टिन, ऐसे याद कर लो। सो थिन फिलामेंट्स में कौन सा प्रोटीन है? Mainly actin. एक्टिन के अलावा थिन फिलामेंट्स में ट्रोपोनिन एंड ट्रोपोमायोसिन भी होते हैं। थिक फिलामेंट्स का डायमीटर थिन से दुगना है। आप देखो, thick filaments are 16 nm in diameter, thin filaments are 8 nm in diameter. You have to remember this thing also. इतना क्लियर है सबको, एकदम जबरदस्त। नाउ तीन तरह के MUSCLES आपने जाने, cardiac muscle, smooth muscle, skeletal muscle. Skeletal muscle की प्रॉपर्टीज, स्केलेटल मसल के फंक्शन, स्केलेटल मसल को स्केलेटल मसल क्यों कहते हैं, उसके बाद स्केलेटल मसल का स्ट्रक्चर, अल्ट्रा स्ट्रक्चर, ये सब समझने के बाद अब हम पहुंचे हैं NEUROMUSCULAR JUNCTION पे। इसे MYONEURAL JUNCTION भी कह देते हैं। नाम से ही अंदाजा लग रहा है कि NEUROMUSCULAR JUNCTION क्या होगा। The junction between a nerve fibre and a muscle fibre. एक न्यूरॉन ही तो मैसेज देगा एक मसल को कॉन्ट्रैक्ट होने के लिए। So the junction between a nerve fibre and a muscle fibre, junction between a nerve fiber and a muscle fiber is called neuromuscular junction. जो न्यूरॉन स्टिमुलेट कर रहे हैं स्केलेटल MUSCLES को, उन्हें कहते हैं सोमेटिक मोटर न्यूरॉन्स। अच्छा, आप ये तो जानते हैं, जो न्यूरॉन संदेश लेके आते हैं सेंट्रल नर्वस सिस्टम की तरफ, they are called sensory neurons. और जो न्यूरॉन्स MUSCLES की तरफ रिस्पॉन्स ले जाते हैं, they are called motor neurons. तो स्केलेटल MUSCLES को जो कॉन्ट्रैक्ट करवाते हैं, they are called somatic motor neurons. अब हमने ये भी डिटेल में समझना है। एक न्यूरॉन का बेसिक स्ट्रक्चर याद कीजिए, सेल बॉडी है, एक्सॉन है, और एक्सॉन के बाद आके फिर टर्मिनल एंडिंग्स होती हैं एक्सॉन की, सेल बॉडी से डेंड्राइट्स निकलती हैं। अब आप गौर से देखिए इस डायग्राम में कि जो न्यूरॉन है, जो मसल को स्टिमुलेट कर रहा है, उस न्यूरॉन को हमने क्या कहा था? सोमेटिक मोटर न्यूरॉन, है ना। उसकी सेल बॉडी कहां प्रेजेंट है, वो कहां से आया? ये वाला जो डायग्राम आपको दिख रहा है किस चीज का है? स्पाइनल कॉर्ड का। ये स्पाइनल कॉर्ड का ना ट्रांसवर्स सेक्शन है, TS of a spinal cord. अंदर की तरफ ग्रे मैटर है which is arranged in the form of an H shaped structure, बाहर की तरफ व्हाइट मैटर है, है ना। पोस्टीरियर डोर्सल हॉर्न है, एंटीरियर वेंट्रल और द ग्रे हॉर्न्स हैं। सो ये, ये वाली जगह से आप देखो राजा बेटा, यहां फोकस कीजिएगा, न्यूरॉन की सेल बॉडी कहां है? न्यूरॉन की सेल बॉडी हमें दिख रही है स्पाइनल कॉर्ड के एंटीरियर वेंट्रल ग्रे हॉर्न में। सेल बॉडी के बाद ये रहा जी एक्सॉन, और ये एक्सॉन के आके आके टर्मिनल एंडिंग्स हो गई। एक्सॉन का नाम क्या था, हमने न्यूरॉन का नाम क्या दिया था, सोमेटिक मोटर न्यूरॉन, और मसल की बेली में आके ये NEUROMUSCULAR JUNCTION बना। अभी हम ये भी समझेंगे कि ये मोटर यूनिट क्या होता है। We'll understand what is motor unit. Motor neuron along with the motor end plate, that is what is called as motor unit. Now listen, each somatic motor neuron has a thread-like axon. Somatic motor neuron के पास एक लंबा धागे जैसा एक्सॉन है जो कि ब्रेन या स्पाइनल कॉर्ड से MUSCLES तक जा रहा है। स्पाइनल कॉर्ड से भी जा सकता है, ब्रेन से भी जा सकता है। Action of a somatic motor neuron typically branches, axon, sorry, axon of a somatic motor neuron typically branches many times. Axon की आकर के कितनी सारी ब्रांचेस हो जाती हैं। Each branch extend to a different skeletal muscle fiber, है ना। जैसे ढेर सारे पेन रख दीजिए यहाँ पे और एक एक्सॉन आ रहा है और उसकी कितनी सारी शाखाएं हो गई, ब्रांचेस हो गई, हर ब्रांच अलग-अलग मसल फाइबर तक जा रही है। अब आप इधर देखो, ये एक और ब्यूटीफुल सा डायग्राम। ब्रेन स्पाइनल कॉर्ड से कनेक्टेड है, स्पाइनल कॉर्ड MUSCLES को मैसेज दे रही है। स्पाइनल कॉर्ड के ट्रांसवर्स सेक्शन में अब आप गौर से ये चीजें देखिए जो मैंने बोली, दिख रहा है आपको ये transverse section of the spinal cord, right. Labelling देख लेते हैं, ये रहा जी स्पाइनल कॉर्ड। स्पाइनल कॉर्ड के साथ स्पाइनल नर्व्स जुड़ी होती हैं, ये बात आपको पता है। Each spinal nerve is attached to spinal cord by two roots. ये है पोस्टीरियर डोर्सल सेंसरी रूट जिसमें डोर्सल रूट गैंग्लियन होता है। ये है एंटीरियर वेंट्रल मोटर रूट, और डोर्सल और वेंट्रल रूट ने मिलकर के क्या बना दी है, ये जो दो जड़ें हैं इन्होंने मिलकर के ये बनाई है spinal nerve. Spinal nerves are mixed nerves, आप जानते हैं ना, all spinal nerves are mixed nerves. Cranial nerves में होता है ऐसा कि ये सेंसरी है, ये मोटर है, ये मिक्स्ड है। स्पाइनल नर्व सभी मिक्स्ड होती हैं। अब आप देखिए जी, ये मैंने कहा था ना सेल बॉडी कहां लोकेटेड है सोमेटिक मोटर न्यूरॉन की, ये एंटीरियर हॉर्न में ये रहा सेल बॉडी, उसके बाद ये गया जी एंटीरियर वेंट्रल रूट में एक्सॉन, और ये मोटर न्यूरॉन आकर के इस पर्टिकुलर मसल को इनर्वेट कर रहा है या सप्लाई कर रहा है। दोनों तरफ ये चीज दिखाई गई है। Is this diagram crystal clear? Kasir Jahan कह रहे हैं sir we are lucky to have you as a teacher. I am lucky to have you people as my students. YouTube के इस माध्यम से मैं आप सब लोगों तक पहुंच पा रहा हूं, मुझे लगता है ये बहुत बड़ी बात है, है ना। टेक्नोलॉजी का एक बहुत बड़ा फायदा है। कहते हैं technology cannot replace a good teacher, but technology in the hands of a good teacher is revolutionary. मैं हमेशा से ये बात कहता आया हूं। हेलो नितिन, कैसे हैं जी आप? अंजलि वर्मा, नारायण, चलो ये डायग्राम समझ आ गया सबको, क्लियर है, वंडरफुल। सुनो, Skeletal muscle fibers, they are innervated by large myelinated nerve fibers. हमारे शरीर में माइलिनेटेड नर्व फाइबर्स भी होते हैं, अनमाइलिनेटेड नर्व फाइबर्स भी होते हैं। लार्ज मोटे मोटे जो माइलिनेटेड नर्व फाइबर्स है ना, जिनमें माइलिन शीथ होती है, वो स्केलेटल मसल फाइबर्स को सप्लाई करते हैं। और ये कहां से आ रहे हैं? They originate from large motor motor neurons in the anterior horn of the spinal cord. ये बात मैंने अभी भी बताई कि उनकी सेल बॉडी कहां प्रेजेंट है, right. Each nerve fibre after entering the muscle belly, जैसे ही नर्व फाइबर मसल बेली के अंदर एंटर करता है, ये ब्रांच कर जाता है and it stimulates 3 to several hundred skeletal muscle fibres. Diagram बना के देखें, मान लो ये सेल बॉडी है, ये डेंड्राइट्स हैं, ये एक एक्सॉन है, और मैंने कहा कि एक्सॉन की कई सारी ब्रांचेस हो जाती हैं आगे जाके। सपोज करो ये मसल फाइबर को सप्लाई कर रहा है, यहाँ पे NEUROMUSCULAR JUNCTION है, इसका NEUROMUSCULAR JUNCTION इधर भी है, तो बहुत सारे मसल फाइबर्स को सप्लाई कर सकता है। और इसमें हम ऐसे यहाँ ऊपर शॉन सेल्स भी दिखा देते हैं, क्योंकि हम माइलिनेटेड न्यूरॉन की बात कर रहे हैं कि भाई इसके पास शॉन सेल्स भी हैं। आप जानते हैं शॉन सेल्स का काम क्या होता है? शॉन सेल्स को न्यूरोलेमोसाइट्स भी कहते हैं। Schwann cells they form myelin sheath around neurons of the peripheral nervous system. Okay, great जी। आनंद कह रहे हैं sir I am in BRD medical college Gorakhpur and doing MBBS first year. Wonderful जी, आप सबके उज्जवल भविष्य के लिए ढेरों शुभकामनाएं मेरी तरफ से। चलो एक और बेहतरीन सी स्लाइड देखते हैं जिसमें NEUROMUSCULAR JUNCTION को और अच्छे से समझते हैं। This is axon collateral of somatic motor neuron. अब आप एक चीज गौर कीजिएगा, यहां तक तो आपको शॉन सेल नजर आ रहा है, उसके बाद जहां पे बिल्कुल एंड हो गया है एक्सॉन का, वहां शॉन सेल नहीं है, है ना। और ये एक्सॉन हमने हल्के से येलोइश कलर से दिखाया है, और फिर एक्सॉन जाके एंड में ऐसे स्वेल कर रहा है ना, ये सूज रहा है, ये स्वेलिंग सी जो बन जाती है, इसको कह देते हैं एक्सॉन एंड बल्ब, या हम इसे साइनेप्टिक एंड बल्ब भी कह देते हैं। This is axon terminal. Terminal मतलब उसकी शाखा है, उसकी ब्रांच है। एक्सॉन टर्मिनल आगे जाके फूल गया, एंड कर गया, जब वो मसल के पास पहुंचा, that is called synaptic end bulb. Synaptic end bulb को एक्सॉन एंड बल्ब भी कह देते हैं। मसल फाइबर की प्लाज्मा मेम्ब्रेन यानी सार्कोलेमा, मायोफाइब्रिल नजर आ रहे हैं अंदर। अब आप देखो बेटा, ये वाला जो बॉक्स है, ये जो मैं पहले ब्लैक लाइन थी इसको मैंने रेड कर दिया, इसके अंदर आपको दिखाया गया है कि वो एक्सॉन एंड बल्ब और उसके साथ नीचे sarcolemma. Can you see the invaginations of the sarcolemma, जिसका हम जिक्र कर रहे थे कि भाई ये ऐसे ऐसे इन्वेजिनेटेड है, फोल्डेड है। Do you remember इसका नाम हमने क्या दिया था इन इनफोल्डिंग्स का? टी ट्यूब्यूल्स। सो ये है बेटा T tubules, मतलब ट्रांसवर्स ट्यूब्यूल्स। ठीक है, अब, अब क्लैरिटी हो रही है ना। पहले बड़े ही हमने माइक्रो लेवल पे चीजें देखी, फिर उसको बड़े लेवल पे भी समझ रहे हैं, तो आप पूरी चीज रिलेट कर पाए अपने दिमाग में। रटना नहीं है Physiology को, समझना है। समझेंगे चीजें तो आसान हो जाएंगी आपके लिए। राइट बेटा, ठीक है, ये हो गया जी NEUROMUSCULAR JUNCTION, शॉर्ट में कहा एनएमजे। नर्व फाइबर और मसल फाइबर का junction is what is neuromuscular junction. Now सुनो, each nerve ending makes a junction with the muscle fiber near its midpoint. ये बात भी मैंने बताई थी। जो नर्व एंडिंग है वो जंक्शन बना रही है मसल फाइबर के साथ उसके मिड पॉइंट पे। Action potential initiated in the muscle fiber by the nerve signal, it travels in both direction towards the muscle fiber ends. दोनों दिशाओं में जाएगा वो। With the exception of about 2% of the muscle fiber, there is only one such junction per muscle fiber. ये बात मैंने थोड़ी देर पहले भी आपको बताई थी। मोटर एंड प्लेट क्या है समझो जरा। मोटर एंड प्लेट, जहां पे मोटर न्यूरॉन जाके एंड कर गया है, खत्म हुआ है, that is motor end plate. Nerve fibers form a complex of branching nerve terminals that invaginate into the surface of the muscle fiber, but they lie outside the muscle fiber plasma membrane. अब आप समझ लो कि सपोज ये एक एक्सॉन है, बिल्कुल एंड दिखा रहा हूं, साइनेप्टिक एंड बल्ब, और यहां पे दिखा रहा हूं कि भाई ये टी ट्यूब्यूल है। ये इस चीज का जिक्र हो रहा है। सार्कोलेमा का ये वाला हिस्सा एग्जैक्टली जो एक्सॉन एंड बल्ब के नीचे आ जाता है ना, उसे मोटर एंड प्लेट कह देते हैं। राइट, क्लियर है जी? मोटर एंड प्लेट ये क्या है? ये हमारा है axon end bulb. Axon end bulb में ये वेसिकल्स पाए जाते हैं। What are these vesicles called? Synaptic vesicles. Synaptic vesicles के अंदर एक न्यूरोट्रांसमीटर भरा हुआ है। That neurotransmitter is what is ACETYLCHOLINE, ACH है, ACETYLCHOLINE है। अब उसी को एक और एनलार्ज में देखो, गैनोंग की बुक में से ये डायग्राम लिया गया है, देखना जरा गौर से। इधर देखिए जी, ये रहा एक myofibril, this is the axon, axon के ऊपर myelin sheath, terminal nerve branches, axon की ब्रांचेस हो गई, right? Can you see? And these are the nuclei of the muscles. So these are the diagrams. This particular diagram is from the Ganong book.
मोटर यूनिट क्या है? Motor neuron along with the muscle fibre which it is supplying is called the motor unit. Motor unit define कर रहा हूं जी, each single motor neuron and the muscle fibre it innervates, that's called motor unit. Diagram में देख लीजिए, क्लियर है। एक मोटर न्यूरॉन और एक एक मसल फाइबर जिसे वो इनर्वेट कर रहा है, that is forming as the motor unit. Now the number of muscle fibres in a motor unit varies. एक मोटर यूनिट में कितने मसल फाइबर्स आ जाएंगे ये वेरी करता है। हाथ के MUSCLES की बात करें या आई बॉल मूवमेंट के लिए जो MUSCLES हैं जहां पे बड़ा फाइन ग्रेडेड प्रिसाइज मूवमेंट चाहिए, each motor unit innervates very few muscle fibres. तीन से लेकर के छह मसल फाइबर्स को वो इनर्वेट करता है। ओके, लेकिन कई जगहों पे ऐसा भी है छह सौ muscle fibres पर मोटर यूनिट भी हो सकते हैं, जैसा कि लेग MUSCLES के केस में। So number of muscle fibres vary करता है। अब आप ये ब्यूटीफुल सी एनिमेशंस देखिए जरा, गौर फरमाइएगा इधर। स्पाइनल कॉर्ड से सिग्नल इस मोटर न्यूरॉन के थ्रू मसल तक पहुंच रहा है और अल्टीमेटली मसल उसके रिस्पॉन्ड में कॉन्ट्रैक्ट कर रहा है, है ना? देखा आपने। अब जूम होके आपके सामने मोटर न्यूरॉन और उसके साथ ये जो मसल फाइबर है वो आपको नजर आ रहा है, स्केलेटल मसल फाइबर, और किस प्रकार से एक्शन पोटेंशियल उस स्केलेटल मसल फाइबर तक पहुंचा, देख पा रहे हैं आप। ढेर सारे न्यूक्लियस भी नजर आ रहे हैं स्केलेटल मसल फाइबर के, राइट। फिर हमने उतनी चीज को जूम कर देना है कि कहां पे वो जो एंडिंग्स हैं, देखिए ये जो एक्सॉन एंड बल्ब है उसके नीचे मोटर एंड प्लेट है। अब इसको और ज्यादा क्लोजली देखिए, कितने सारे एक्सॉन एंड बल्ब्स हैं, इनके अंदर साइनेप्टिक वेसिकल्स होती हैं, ग्रीन कलर से हाईलाइट हो गए हैं। अब ये ये मोटर एंड प्लेट भी दिखा आपको। Is it clear? मजा आ रहा है जी? ये प्यारे प्यारे लाइक्स हो जाने चाहिए साथ साथ। फिर इतनी ब्यूटीफुल एनिमेशंस आपके लिए लेके आया हूं, क्रिस्टल क्लियर तरीके से सब समझ आएगा। और चैनल जरूर सब्सक्राइब करके रखना है आपको, एंड सेशन खत्म होने पे अपने कमेंट जरूर दीजिएगा। I really want to know कि आप लोगों को कैसे लगते हैं ये लेक्चर्स। अब इसको और ज्यादा जूम करते हैं। ये देखो जी, मोटर एंड प्लेट के अंदर और गहराई में घुस गए हम, कैन you see? अब ये एक एक्सॉन एंड बल्ब और उसके नीचे वो टी ट्यूब्यूल्स ऐसे ऐसे है ना, एक्सॉन एंड बल्ब के अंदर अब आपको दिखाऊंगा वहां पे साइनेप्टिक वेसिकल्स हैं और साइनेप्टिक वेसिकल्स में ACETYLCHOLINE भरा हुआ है। कैसे वो ACETYLCHOLINE रिलीज होना है वो हमने अगले सेशन में समझना है। देखिए इसके अंदर आपको छोटे छोटे बॉल्स नजर आ रही हैं, गोल गोल गेंद जैसे, these are the synaptic vesicles, और उसके अंदर भरा हुआ है ACETYLCHOLINE. नेहा कुमारी क्लियर है बेटा? Great, wonderful. और प्रॉमिस कीजिए आप अपने मेडिकल कॉलेज में जितने भी आपके व्हाट्सएप ग्रुप्स हैं, Telegram Groups हैं, सब में ये लेक्चर जरूर शेयर करेंगे। विद्या बांटने से बढ़ती है। चलो और गहराई में चलते हैं भाई। आप देखिए ये ACETYLCHOLINE इसके अंदर भरा है। ये ACETYLCHOLINE रिलीज कब होगा? जब इस सिनेप्टिक एंड बल्ब में कैल्शियम आ जाएगा। कैल्शियम कैसे आएगा वो भी अभी हमने जाना है। कैल्शियम चैनल्स अंदर, कैल्शियम चैनल्स खोलेंगे, कैल्शियम का इन्फ्लक्स होगा और ये वेसिकल्स जो है अपना ACETYLCHOLINE रिलीज करेंगी। साइनेप्टोब्रेविन, सिंटैक्सिन प्रोटीन, स्नेयर प्रोटीन्स का रोल क्या है इसमें, कैसे एक्सोसाइटोसिस होता है वेसिकल्स का, ACETYLCHOLINE रिलीज होता है, ये हमने अगले सेशन में समझना है। ACETYLCHOLINE के रिसेप्टर्स कहाँ हैं? ये जो ग्रीन कलर से नजर आ रहे हैं ना, ये ACETYLCHOLINE के रिसेप्टर्स हैं, निकोटीनिक कोलिनर्जिक रिसेप्टर्स कहते हैं इन्हें। ये निकोटीन के साथ भी बाइंड कर जाते हैं, लाइगेंड गेटेड चैनल्स हैं। ACETYLCHOLINE रिसेप्टर्स के साथ ACETYLCHOLINE बाइंड करा, वोल्टेज गेटेड सोडियम चैनल्स यहाँ पे हैं, तो सोडियम का इन्फ्लक्स हो जाता है इन चैनल्स के थ्रू, सोडियम की एंट्री होगी, सोडियम की एंट्री हुई तो मेम्ब्रेन डीपोलराइज हो जाती है, मोटर एंड प्लेट पोटेंशियल होता है, फिर वो एक्शन पोटेंशियल में कन्वर्ट होता है। वो सब चीजें अगले सेशन में पढ़नी है। यहां पे आपको इतना नजर आ रहा है कि ACETYLCHOLINE रिसेप्टर्स के साथ ACETYLCHOLINE बाइंड कर रहा है और ACETYLCHOLINE जो है लाइगेंड गेटेड कैटायन चैनल है। और आप देखेंगे सोडियम की एंट्री लाल रंग से छोटे छोटे बिंदु बिंदु जो नजर आ रहे हैं, ये सोडियम की एंट्री हो रही है, उसमें सोडियम का इन्फ्लक्स हुआ, सोडियम एंटर करता है, थोड़ा बहुत पोटेशियम बाहर भी निकलता है। और जब किसी मेम्ब्रेन के थ्रू सोडियम एंटर कर जाता है तो मेम्ब्रेन की पोलैरिटी चेंज कर जाती है। Hello Anoop, how are you? Anoop Patel ji, great. Hello Ratan, okay, ठीक है जी। अब देखो ACETYLCHOLINE अपना काम करने के बाद खत्म हो जाना चाहिए, अदरवाइज ACETYLCHOLINE का असर लगातार बना रहेगा। तो एक एंजाइम होता है बेटा एसिटाइलकोलिनस्टीरेस। एसिटाइलकोलिनस्टीरेस कहां प्रेजेंट है? साइनेप्टिक क्लेफ्ट में प्रेजेंट है। ये जो जगह नजर आ रही है आपको एक्सॉन एंड बल्ब एंड उसके नीचे जो पोस्ट साइनेप्टिक मेम्ब्रेन है उसके बीच में साइनेप्टिक क्लेफ्ट है, उस जगह में, उस क्लेफ्ट में एसिटाइलकोलिनस्टीरेस एंजाइम है जो आपको ये पर्पल कलर से दिख रहा है। ये एसिटाइलकोलिनस्टीरेस एंजाइम ACETYLCHOLINE को तोड़ देता है एसिटिक एसिड में एंड कोलिन में। कोलिन फिर से वापस एंटर कर जाता है एक्सॉन एंड बल्ब में और दोबारा से ACETYLCHOLINE बन जाता है। हम अगले सेशन में ये भी पढ़ेंगे कि ACETYLCHOLINE का निर्माण, सिंथेसिस कैसे होता है, साइनेप्टिक वेसिकल्स में कैसे ACETYLCHOLINE भरा जाता है। क्लियर है जी? चलिए आज के लिए इतना ही। आप मुझे सोशल मीडिया पे फॉलो कर सकते हैं, Instagram पे Sachin dot Kapur K A P U R, WhatsApp number दिया है स्क्रीन पे, आप मैसेज कर सकते हैं, टेलीग्राम पे फॉलो कर सकते हैं। मेरे द्वारा लिखी गई ये किताब जो बच्चे अपने नीट की प्रिपरेशन के लिए चाहते हैं उनके लिए बुक है जी। इस बुक को कैसे खरीदना है इसके लिए ये व्हाट्सएप नंबर दिया गया है, राइट। अब मैं आपसे विदा लेता हूं एंड Comment करना नहीं भूलना। वीडियो जैसे ही खत्म करें आप देखें सो जरूर Comment कीजिएगा, डिस्क्रिप्शन जरूर देख लीजिएगा, डिस्क्रिप्शन में आपको बहुत सारे लिंक्स मिल जाएंगे। आपको बाकी सेशन के पीडीएफ्स चाहिए उसके लिए भी आप संपर्क कर सकते हैं। नमस्कार, bye bye, God bless you all, wish you all a very bright and prosperous future, stay blessed.